हेलो गाइस, हरियाणा गवर्नमेंट ने वैकेंसीज निकाली हैं आर्ट एंड क्राफ्ट टीचर की 816 और इसके रिगार्डिंग एक एग्ज़ाम होने जाना है, रिटन एग्ज़ाम 31 जैन को। आर्ट एंड क्राफ्ट की वैकेंसीज हैं वो तो, और वो पेपर होने वाला है 200 मार्क्स का, जिसमें आपको क्वेश्चन मिलेंगे 100, हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा, जिसमें आपको ये 100 क्वेश्चन में से आपके 60 क्वेश्चन अकेडमिक के होंगे, आपके अकेडमिक के, आपका जो आर्ट एंड क्राफ्ट का सिलेबस है उसके रिगार्डिंग होंगे, और 40 क्वेश्चन में आपकी हरियाणा जी के प्लस हिंदी प्लस इंग्लिश, इसके रिगार्डिंग आपको क्वेश्चंस मिलने वाले हैं एग्जाम में। ये जो 60 मार्क्स का टारगेट है आपका अकेडमिक सेशन है, जो आर्ट एंड क्राफ्ट के सिलेबस है, तो उसमें आपको मैंने कई पेपर उसमें स्टडी किए हैं, तो उसमें आपके ज्योमेट्री पोर्शन आने वाला है, मैथ्स का ज्योमेट्री पोर्शन। तो आज हम उसी को उसी के रिगार्डिंग वीडियो लेके आए हैं, एक ज्योमेट्री रिगार्डिंग। तो आपकी इन टू थ्री वीडियोज़ में ये सारा सिलेबस ज्योमेट्री के बेसिक सारे कंसेप्ट क्लियर करने वाले हैं। तो आइए करते हैं हम स्टार्ट ज्योमेट्री। ज्योमेट्री में जो बेसिक क्वेश्चंस आ जाते हैं पहले, वो आते हैं आपके डायमेंशंस के अकॉर्डिंग। मैं आपको ये हिंदी और इंग्लिश दोनों करवाने वाली हूँ। डायमेंशंस मतलब सम, आ, समतल। आपकी कोई भी बॉडी जो है, कोई भी शेप है, वो टू डी या फिर थ्री डी, ये कैसे होती है, जिसके द्विआयामी या त्रिआयामी बोलते हैं हम हिंदी में इसे, द्विआयामी या फिर त्रिआयामी। अभी आपको पता होना चाहिए द्विआयामी या टू डी शेप्स कौन सी हैं और त्रिआयामी कौन सी हैं। अगर आपके पास क्वेश्चन आ जाता है कि triangle, square, rect, triangle, rectangle, square में और क्यूब में, एक क्यूब की शेप बना रही हूँ मैं आपको, क्यूब को हिंदी में बोलते हैं घन। देखिए ट्रायंगल को हिंदी में बोलते हैं क्या, त्रिभुज, त्रिभुज। रेक्टेंगल, रेक्टेंगल को हिंदी में बोलते हैं आयत। वर्ग, अगर मैं इसको ये वर्ग, देखिए वर्ग हिंदी में बोलते हैं इसको वर्ग और इंग्लिश में बोलते हैं इसको स्क्वायर। और ये आपका घन हिंदी में और इंग्लिश में बोलते हैं इसको क्यूब। ये स्क्वायर है, ये रेक्टेंगल है और ये ट्रायंगल है। ठीक है, आपसे पूछिए कि ये ये द्विआयामी है या त्रिआयामी है, या इनमें से बोलिए इन चारों चार आपके पास जो शेप दी हुई है इनमें से त्रिआयामी कौन सी है, तो त्रिआयामी आपकी क्या रहेगी, घन रहेगी। कैसे रहेगी, तो मैं आपके ये बेसिक्स क्लियर करने वाली हूँ टू डी और थ्री डी में। ठीक है, द्विआयामी कौन से होते हैं और त्रिआयामी कौन से होते हैं। देखिए आपके जो द्विआयामी हैं, द्विआयामी वो होते हैं जिनको हम बोर्ड पे बना सकते हैं, ड्रॉ कर सकते हैं ईजिली। ठीक है, जो लेंथ और ब्रेड्थ ब्रेड्थ में होते हैं, जैसे आपकी ट्रायंगल है, त्रिभुज। ये आप क्या है, ये द्विआयामी, या फिर मैं इसको क्या लिख रही हूँ, टू डी। एक रेक्टेंगल यानी कि आयत। अब आयत क्या होती है, आयत में होती हैं जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ, जिसकी आमने सामने की भुजाएं क्या हों, सेम हो। ऐसी चार भुजाओं से बनी बंद आकृति जिसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर हों वो होती है आयत। और जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, देखिए मैंने ये भी एल ले ली, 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 ये भी चार साइड्स हैं इसकी भी और इसकी भी चार साइड्स हैं, बस इसकी चारों साइड्स सेम हैं और इसकी अपोजिट साइड सेम है, मतलब आमने सामने वाली भुजाएं क्या है, बराबर है। ये एल एल बी बी, ये, ये सारी की सारी एल है। ये फ़र्क होता है आयत और वर्ग में, ठीक है। तो ये आपकी त्रिभुज है। तो ये तीनों की तीनों, और एक आ जाती है आपकी सर्कल, जिसको आप हिंदी में क्या बोलते हैं, वृत्त, ठीक है। तो ये भी क्या है, ये भी एक टू डी है। सर्कल का एक सेंटर होता है जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं, केंद्र, केंद्र, ठीक है। तो ये कौन, ये कौन सी हैं, फिलहाल आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आपकी जो टू डी शेप्स हैं ये, ये हैं। Two D shapes, two D shapes कौन सी हैं, द्विआयामी जिनको बोलते हैं। द्विआयामी में ट्रायंगल, रेक्टेंगल, स्क्वायर और सर्कल, ये कौन सी हैं, ये आपकी टू डी शेप्स हैं। अगर हम थ्री डी की बात करें तो थ्री डी शेप्स में आपकी क्या आएंगी, थ्री डी शेप में आपका घन, इंग्लिश में बोलते हैं उसे क्यूब, घनाभ हिंदी में उसको बोलते हैं हम क्यूबॉइड, और आपका सिलेंडर, हिंदी में, इंग्लिश में बोलेंगे सिलेंडर और हिंदी में बोलेंगे बेलन, ठीक है। तो ये क्या है आपकी थ्री डी शेप्स हैं ये। और एक आ जाता है गोला, क्या आ जाता है, गोला, और इंग्लिश में क्या बोलते हैं उसे, सफियर। तो ये आपकी थ्री डी वाली शेप है। याद रखें टू डी कौन सी है, द्विआयामी ये चार हैं, और थ्री डी कौन सी हैं, ये चार हैं। अगर इनकी शेप मैं आपको ड्रॉ करके बताऊं और आपको फ़र्क बताऊं, देखिए उनको अच्छे से, ये मैंने आपको टू डी शेप सारी ड्रॉ कर दी, अभी थ्री डी सारी ड्रॉ करके देखते हैं हम। देखिए थ्री डी शेप जो घन है, घन में क्या होता है, घन इसकी तरह ही होती है, वर्ग की तरह देखते हैं हम। घन का मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं, जो हम लूडो वगैरह खेलते हैं, डाइस होता है, ये जो शेप होती है ये एक क्यूब है, एक घन की शेप है। क्या फ़र्क है इसमें, इसमें और वर्ग में क्या फ़र्क है? वर्ग को देखिए आपको लेंथ और ब्रेड्थ देखती है, बट ये क्या है, इसकी हाइट भी है, ये थ्री डी है, ये क्या है, ये थ्री डी है। ये देखिए आपको क्या दिखेगा इसमें, ये वाली चीज़ अगर मैं इसको लेंथ मान रही हूँ, ये ब्रेड्थ होगी और ये हाइट होगी, तो ये तीन चीज़ें दिख रही होंगी आपको, तीन फेसेस इसकी, ये लेंथ ये वाली, This one और ये इसकी ये वाली साइड और इसकी हाइट, ठीक है। तो टू डी में हाइट नहीं आती और थ्री डी में हाइट भी आ जाती है। लेंथ ब्रेड्थ की बात करें तो वो सिर्फ टू डी में आते हैं, द्विआयामी आते हैं, और थ्री डी में हाइट भी इंक्लूड हो जाती है, ऊंचाई भी आती है उसमें, तो वो आपकी थ्री डी है। घन की शेप देखिए, घन की शेप कैसे बनाते हैं, कैसे दिखेगी अगर आपके एग्जाम में पेपर में आती है, ये होती है घन। और घनाभ की बात करें, देखिए घन और घनाभ में क्या अंतर है, क्यूब और क्यूबॉइड में इसकी सभी साइड्स इक्वल होती हैं, सारी की सारी क्या हैं, इक्वल हैं, जैसे स्क्वायर में होती हैं सारी साइड्स इक्वल हैं, बस इसमें क्या होती है, दो साइड आपकी लेंथ और ब्रेड्थ ही है, बस इसमें हाइट भी होती है और सारी की सारी साइड्स क्या हैं, ए है, मैंने सेम मान ली ए है। क्यूबॉइड में क्या होता है, length breadth height different different होती है। देखिए ये आपकी क्या बनी है, रेक्टेंगल, लेंथ और ब्रेड्थ आपको सेम दिख रही होंगी, बनाने का तरीका सेम ही है, बस इसमें क्या फ़र्क है, इसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट आपको डिफरेंट डिफरेंट लेते हैं हम। ये एल ले ली, ये बी ले ली और ये, ये वाली एच ले ली, ठीक है। L into B into H, ये इसका फॉर्मूला भी आ जाता है, इसके वॉल्यूम अगर आपको इसका आयतन निकालना है तो इसका फॉर्मूला भी आ जाता है। फिलहाल आपके सिलेबस में इस इतना ज़्यादा डीपली नहीं है, आपको जस्ट शेप्स पता होनी चाहिए और इनके बारे में पता होना चाहिए, इस मेन मेन चीज़ें पता होनी चाहिए। लेंथ ब्रेड्थ हाइट मतलब आप घन क्या है, घनाभ क्या है, इनमें फ़र्क क्या है, घन और घनाभ में क्या फ़र्क है कि घन की सारी साइड्स जो इसके सारे सिरे हैं बराबर होते हैं और इसकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट सेम नहीं होती, ये डिफरेंट डिफरेंट होती है, अलग अलग होती है, ठीक है। तो ये घन और ये घनाभ। नेक्स्ट आ जाता है बेलन। बेलन इंग्लिश में बोलते हैं हम सिलेंडर। उसकी शेप देखिए कैसे होती है, इसकी शेप होती है, देखिए ये दोनों बीच में ये दोनों सर्कल होते हैं और ये एक हाइट पे हाइट पे होते हैं, ठीक है। ये उसकी हम लेंथ ले लेते हैं या हाइट ले लेते हैं, उसकी रेडियस ले लेते हैं। यहाँ पे रेडियस को हिंदी में बोलते हैं त्रिज्या, ठीक है। ये आपकी बेलन की शेप, ठीक है। हमारी जो कोई भी पाइप है वो किस शेप में होती है, वो सिलेंडर की शेप में होती है। कोई भी पाइप ले लीजिए वो सिलेंड्रिकल शेप होती है, ठीक है। और नेक्स्ट आता है गोला। गोला को क्या बोलते हैं, अब देखिए गोला क्या होता है, ये जो आपका ग्लोब है, देखिए ये गोला की शेप है। जो थ्री डी ऑब्जेक्ट है, जो हमें हमें लेंथ ब्रेड्थ हाइट, आपने मूवीज़ भी देखी होंगी, टू डी मूवीज़ सिंपल होती है और थ्री डी मूवीज़ हम जब देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है बिल्कुल हमारे बिल्कुल फेस पे आ रही हैं कोई भी चीज़ें, अगर वो फेंकते हैं कोई भी मूवी में, थ्री डी जो मूवी होती है हम स्पेशल स्पेक्स लगा के देखते हैं तो उनको हमें उनकी लेंथ ब्रेड्थ हाइट वो तीनों चीज़ें दिखती हैं, ठीक है। तो ये आपका कौन सा ऑब्जेक्ट है, थ्री डी ऑब्जेक्ट है जो हम लास्ट शेप कर रहे हैं, वृत्त। ये आपका गोला, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सफियर। इसका केंद्र क्या, केंद्र को क्या बोलते हैं हम, जैसे सफियर का सेंटर था, ये सर्कल का भी सेंटर होता है। इसकी आर आर क्या मैंने आपको बताई थी? त्रिज्या। ठीक है, अभी मैं आपको ये सर्कल बता दूं, सर्कल में क्या होता है? सर्कल ये इसका एक सेंटर, जितनी मर्जी यहाँ पे इस सेंटर से या इसके कॉर्नर जहाँ मर्जी, चाहे ये देख लीजिए, चाहे ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, जितनी मर्जी लाइनें लगा लो वो सभी क्या रहेंगी? सेम रहेंगी। उसको क्या बोलते हैं हम? त्रिज्या। त्रिज्या कैसे होती है, कैसे बनता है एक वृत्त? हम जब प्रकार खोलते हैं, जितनी हम प्रकार खोलते हैं वो उसकी त्रिज्या होती है। मान लीजिए मैंने प्रकार खोल ली ये, और यहाँ पे मैंने सेंटर लगा के और ये इतनी प्रकार खोल के और ये सर्कल लगा दिया, ठीक है, तो वो एक सर्कल ऐसे क्रिएट हो जाता है। ये होता है उसका सेंटर, इसको बोलते हैं हम त्रिज्या। और अगर ये पूरी लाइन है, अगर मैं एक छोर से दूसरा छोर मिला दूं यहाँ पे, तो ये सारी क्या, इसको क्या बोलते हैं, जो सेंटर से जाने वाली सबसे बड़ी लाइन, ये इसको क्या बोलते हैं हम? व्यास। और व्यास का फॉर्मूला क्या होता है? टू मल्टीप्लाई बाय त्रिज्या। तो जब हम त्रिज्या को दो से गुना कर देते हैं, जो ये त्रिज्या होती है ये व्यास का आधा होती है। अगर व्यास निकालनी है तो त्रिज्या का हम दो गुना कर देते हैं। अगर आपको पेपर में कोई सर्कल का व्यास निकालना बता दिया जाए और त्रिज्या दे दी जाए टू सेंटीमीटर, तो टू इंटू टू आप फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देंगे और आप उसका व्यास क्या निकाल देंगे? फोर सेंटीमीटर। ठीक है, ऐसा ही सफियर का ये सेंटर है और सफियर में भी रेडियस होती है। आपको सफियर के बारे में इतना ही मालूम होना चाहिए कि सफियर, सफियर क्या है, थ्री डी है, इसको हिंदी में हम गोला बोलते हैं और इसके भी सेंटर से ये आर होती है। अगर इसका भी व्यास निकालेंगे तो वो डबल ही निकलेगा, टू मल्टीप्लाई बाई are करके। क्लियर। नेक्स्ट हम करते हैं डीपली, हम जाएंगे इस वीडियो में सिलेंडर के बारे में। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं ट्रायंगल की। देखिए त्रिभुज, ट्रायंगल या त्रिभुज किसे बोलते हैं हम? तीन भुजाओं से बनी बंद आकृति। ठीक है, त्रिभुज क्या है? तीन भुजाओं से, तीन साइड से, यानी कि ये देखिए तीन साइड हैं, एक दो और तीन, तीन साइडों से बनी बंद आकृति को हम क्या बोलते हैं? त्रिभुज। ठीक है, और त्रिभुज में तीन ही साइड होती है इसकी, तीन ही और तीन साइड होती हैं और तीन ही क्या होते हैं इसके एंगल। एंगल को हिंदी में क्या बोलते हैं हम? कोण। ये अभी लास्ट पेपर में आया हुआ जो दो टू थाउजेंड फिफ्टीन में एक मैंने एग्जाम देखा था आर्ट एंड क्राफ्ट का, उसमें आपसे पूछा हुआ है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग, अगर मैं इसे ए बी और सी मान रही हूँ तो ट्रायंगल में तीनों कोणों का योग जो होता है वो होता है आपका एक सौ अस्सी डिग्री। ट्रायंगल के बारे में और जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अपडेट रहने के लिए हमारे साथ बने रहिए नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.